C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-14 Sammiti, पृष्ठ दो सौ इक्यासी। चौदह दशमलव एक Bhoomika. Sammiti यानी सिमेट्री एक महत्वपूर्ण ज्यामितीय अवधारणा है जो सामान्यतः प्रकृति में प्रदर्शित होती है तथा क्रियाकलाप के लगभग सभी क्षेत्रों में इसका प्रयोग होता है। कलाकार, व्यवसायी, कपड़े या ज्वेलरी डिजाइन करने वाले, कार निर्माता, आर्किटेक्ट तथा अनेक अन्य Sammiti की संकल्पना का प्रयोग करते हैं। मधुमक्खियों के छत्तों, फूलों, पेड़ की पत्तियों, धार्मिक चिन्हों, कंबलों और रुमालों, इन सभी स्थानों पर आपको सममित डिजाइन दिखाई देंगे। आर्किटेक्चर, इंजीनियरिंग, प्रकृति। आप पिछली कक्षा में Raikhik Sammiti का कुछ अनुभव कर चुके हैं। एक आकृति में Raikhik Sammiti होती है यदि उसमें एक रेखा ऐसी हो जिसके अनुदिश उस आकृति को मोड़ने पर आकृति के दोनों भाग परस्पर संपाती हो जाते हों। इन अवधारणाओं को आप याद कर सकते हैं। आपकी सहायता के लिए यहाँ कुछ क्रियाकलाप दिए जा रहे हैं। Sammiti दर्शाने वाली एक पिक्चर एल्बम बनाइए। कुछ रंगीन आकर्षक इंक डॉट डेविल्स बनाइए। कागज के कटे हुए कुछ Sammiti डिजाइन बनाइए। पृष्ठ दो सौ बयासी। आपके द्वारा एकत्रित किए गए डिजाइन में सममित रेखाओं या अक्षों को पहचानने का आनंद लीजिए। आइए अब Sammiti पर अपनी अवधारणाओं को और अधिक प्रबल बनाएं। निम्नलिखित आकृतियों का अध्ययन कीजिए जिनमें सममित रेखाओं को बिंदुकित रेखाओं से अंकित किया गया है। आकृति चौदह दशमलव एक, एक से चार तक। यहाँ चार अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं। चौदह दशमलव दो समबहुभुजों के लिए सममित रेखाएं। आप जानते हैं कि बहुभुज यानी पॉलीगन एक ऐसी बंद आकृति है जो अनेक रेखा खंडों से बनी होती है। सबसे कम रेखा खंडों से बना बहुभुज एक त्रिभुज है। क्या आप इन रेखा खंडों से कम रेखा खंडों वाला कोई अन्य बहुभुज बना सकते हैं? इसके बारे में सोचिए।
एक बहुभुज समबहुभुज यानी रेगुलर पॉलीगन कहलाता है यदि इसकी सभी भुजाओं की लंबाइयाँ बराबर हों तथा सभी कोणों के माप बराबर हों। इस प्रकार एक समबाहु त्रिभुज तीन भुजाओं वाला एक समबहुभुज होता है। क्या चार भुजाओं वाला एक समबहुभुज होता है? क्या आप चार भुजाओं वाले एक समबहुभुज का नाम बता सकते हैं? एक समबाहु त्रिभुज एक समबहुभुज है क्योंकि इसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई समान होती है तथा इसके प्रत्येक कोण की माप 60 डिग्री होती है। आकृति चौदह दशमलव दो। यहाँ एक समबाहु त्रिभुज दिखाया गया है जिसके तीनों कोणों की माप 60 डिग्री है और तीनों भुजाओं की माप ए है। वर्ग भी एक समबहुभुज है क्योंकि इसकी सभी भुजाएँ समान लंबाइयों की होती हैं तथा इसका प्रत्येक कोण एक समकोण अर्थात 90 डिग्री होता है। इसके विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित होते हैं। आकृति चौदह दशमलव तीन। यहाँ एक वर्ग दिखाया गया है जिसके चारों कोण एक समकोण हैं और विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित होते हैं। यदि एक पंचभुज यानी पेंटागन एक समबहुभुज है तो स्वाभाविक है कि इसकी भुजाएँ बराबर लंबाइयों की होनी चाहिए तथा इसके कोणों के माप बराबर होने चाहिए। बाद में आप पढ़ेंगे कि इसके प्रत्येक कोण की माप 108 डिग्री होती है। आकृति चौदह दशमलव चार। यहाँ एक पंचभुज दिखाया गया है जिसके प्रत्येक कोण की माप 108 डिग्री है। पृष्ठ दो सौ तिरासी। एक समषड्भुज यानी रेगुलर हेक्सागन की सभी भुजाएँ बराबर होती हैं तथा इसके प्रत्येक कोण की माप 120 डिग्री होती है। इस आकृति के बारे में आप और अधिक बाद में पढ़ेंगे। आकृति चौदह दशमलव पाँच। यहाँ एक समषड्भुज दिखाया गया है जिसकी प्रत्येक कोण की माप 120 डिग्री है। समबहुभुज सममित आकृतियाँ होती हैं और इसीलिए इनकी सममित रेखाएँ बहुत रोचक हैं। प्रत्येक समबहुभुज की उतनी ही सममित रेखाएँ होती हैं जितनी उसकी भुजाएँ हैं। आकृति चौदह दशमलव छह एक से चार देखिए। यहाँ चार अलग-अलग सममित आकृतियाँ दी गई हैं।
एक समबाहु त्रिभुज जिसमें हैं तीन सममित रेखाएँ, दो वर्ग जिसमें हैं चार सममित रेखाएँ, तीन समपंचभुज जिसमें हैं पाँच सममित रेखाएँ और चार समषड्भुज जिसमें हैं छह सममित रेखाएँ। संभवतः आप कागज़ मोड़ने के क्रियाकलापों द्वारा इसकी खोज करना चाहेंगे। कोई बात नहीं, आगे बढ़िए। Raikhik Sammiti की अवधारणा का दर्पण परावर्तन यानी मिरर रिफ्लेक्शन से निकट का संबंध है। एक आकार यानी शेप में Raikhik Sammiti तब होती है जब उसका एक आधा भाग दूसरे आधे भाग का दर्पण प्रतिबिंब यानी मिरर इमेज हो। आकृति चौदह दशमलव सात। यहाँ अंग्रेज़ी के अक्षर ए का दर्पण प्रतिबिंब यानी मिरर इमेज नज़र आता है। इस प्रकार एक दर्पण रेखा हमें एक सममित रेखा देखने या ज्ञात करने में सहायता करती है। आकृति चौदह दशमलव आठ। यहाँ दो अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं। के बीच से एक बिंदुकित रेखा जा रही है। पहली आकृति के बारे में पूछा गया है, क्या बिंदुकित रेखा दर्पण रेखा है? हाँ। दूसरी आकृति में क्या बिंदुकित रेखा दर्पण रेखा है? नहीं। दर्पण परावर्तन के साथ कार्य करते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि एक आकृति के अभिमुखों यानी ओरिएंटेशंस में दाएँ बाएँ यानी लेफ़्ट राइट परिवर्तन हो जाता है। आकृति चौदह दशमलव नौ। यहाँ आकार तो समान है, परंतु दिशाएँ विपरीत हैं। हम देख सकते हैं कि यहाँ दो अलग-अलग आकृतियाँ हैं जिनके दर्पण परावर्तन दिखाए गए हैं। अंग्रेज़ी का अक्षर आर और एक चूहा जो एक दर्पण के सामने है। दाएँ बाएँ का परिवर्तन यहाँ साफ़ नज़र आता है। पृष्ठ दो सौ चौरासी। छेद करने वाला यह खेल खेलिए। एक कागज़ को दो आधों में मोड़िए, एक छेद करिए। मोड़ के निशान के अनुदिश दो छेद। मोड़ का निशान एक सममित रेखा या अक्ष है। मोड़े हुए कागज़ पर विभिन्न स्थानों पर बनाए गए छेदों तथा संगत सममित रेखाओं का अध्ययन कीजिए। आकृति चौदह दशमलव एक शून्य, जहाँ कागज़ को मोड़कर उस पर छेद किया गया है और ये खेल चित्रों द्वारा दर्शाया गया है।
प्रश्नावली चौदह दशमलव एक। एक, निम्नलिखित छेद की हुई आकृतियों की प्रतिलिपियाँ बनाकर यानी खींचकर उनमें से प्रत्येक की सममित रेखाएँ ज्ञात कीजिए। यहाँ ए से एल तक बारह अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें अलग-अलग जगहों पर कुछ छेद बने दिखाए गए हैं। आपको इनकी प्रतिलिपियाँ बनाकर प्रत्येक की सममित रेखाएँ ज्ञात करनी हैं। दो, नीचे सममित रेखा या रेखाएँ दी हुई हैं। अन्य छेद ज्ञात कीजिए। यहाँ ए से ई तक पाँच अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें सममित रेखाएँ नजर आ रही हैं। हर आकृति में एक या दो छेद दिए गए हैं। आपको अन्य छेद ज्ञात करने हैं। पृष्ठ दो सौ पिचासी। तीन, निम्नलिखित आकृतियों में दर्पण रेखा अर्थात सममित रेखा बिंदुकित रेखा के रूप में दी गई है। बिंदुकित या दर्पण रेखा में प्रत्येक आकृति का परावर्तन करके प्रत्येक आकृति को पूरा कीजिए। आप बिंदुकित रेखा के अनुदिश एक दर्पण रख सकते हैं और फिर प्रतिबिंब यानी इमेज के लिए दर्पण में देख सकते हैं। क्या आपको पूरी की गई आकृति का नाम याद है? यहाँ ए से एफ तक अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें बिंदुकित रेखा के रूप में दर्पण रेखा यानी सममित रेखा दिखाई गई है। प्रत्येक आकृति को पूरा करना है। चार, निम्नलिखित आकृतियों की एक से अधिक सममित रेखाएँ हैं। ऐसी आकृतियों के लिए यह कहा जाता है कि इनकी अनेक सममित रेखाएँ हैं। यहाँ ए से सी तक तीन अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें एक से अधिक सममित रेखाएँ दिखाई गई हैं। निम्नलिखित आकृतियों में से प्रत्येक में विविध सममित रेखाओं यदि हों तो की पहचान कीजिए। यहाँ ए से एच तक आठ अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें विविध सममित रेखाओं को ढूंढना है। पाँच, यहाँ दी हुई आकृति की प्रतिलिपि बनाइए। किसी एक विकर्ण की सममित रेखा लीजिए तथा कुछ और वर्गों को इस तरह छायांकित कीजिए कि यह आकृति इस विकर्ण के अनुदिश सममित हो जाए। क्या ऐसा करने की एक से अधिक विधियाँ हैं? क्या यह आकृति दोनों विकर्णों के अनुदिश सममित होगी? यहाँ एक वर्ग की आकृति दी गई है जिसमें कुछ छोटे वर्ग बने हैं, जिनमें से कुछ छायांकित हैं।
पृष्ठ दो सौ छियासी। छह। निम्नलिखित आरेखों की प्रतिलिपियाँ बनाइए तथा प्रत्येक आकार को इस तरह पूरा कीजिए ताकि वह आकार दर्पण रेखा या रेखाओं के अनुदिश सममित हो। यहाँ ए से सी तक तीन अलग-अलग वर्गों में तीन अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें दर्पण रेखा नज़र आ रही है। सात, निम्नलिखित आकृतियों के लिए सममित रेखाओं की संख्याएँ बताइए। ए, एक समबाहु त्रिभुज, बी, एक समद्विबाहु त्रिभुज, सी, एक विषमबाहु त्रिभुज, डी, एक वर्ग, ई, एक आयत, एफ, एक समचतुर्भुज, जी, एक समांतर चतुर्भुज, एच, एक चतुर्भुज, आई, एक समषड्भुज, जे, एक वृत्त। आठ। अंग्रेज़ी वर्णमाला के किन अक्षरों में निम्नलिखित के अनुदिश परावर्तन Sammiti यानी दर्पण परावर्तन से संबंधित Sammiti है? ए, एक ऊर्ध्वाधर दर्पण, बी, एक क्षैतिज दर्पण, सी, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज दर्पण दोनों। नौ। ऐसे आकारों के तीन उदाहरण दीजिए जिनमें कोई सममित रेखा न हो। दस। आप निम्नलिखित आकृतियों की सममित रेखा के लिए अन्य क्या नाम दे सकते हैं? ए, एक समद्विबाहु त्रिभुज, बी, एक वृत्त। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक विकास सांगवान। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.